Hello everyone, this is doctor Lalchand Patle और आप देख रहे हैं Sikhna Sikhana चैनल। आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं फोर बिट बाइनरी कंपैरेटर की। तो हम क्या काम करने वाले हैं, फोर बिट बाइनरी कंपैरेटर को सिंथेसिस करेंगे यूजिंग VHDL code और सेम प्रोग्राम हम FPGA के बोर्ड पे बर्न करेंगे, राइट। तो पहले फोर बिट बाइनरी कंपैरेटर के बारे में हम जानकारी ले लेते हैं। तो ये जो बाइनरी कंपैरेटर होगा वो कैसे होगा, तो फोर बिट का ए डेटा रहेगा, फोर बिट का बी डेटा रहेगा। इन दोनों के बीच में कंपैरिजन होने के बाद हमारे पास तीन आउटपुट सिग्नल्स रहेंगे, एक रहेगा इक्वल, दूसरा रहेगा स्मॉल और तीसरा रहेगा ग्रेटर। इक्वल है तो ठीक है, दोनों डेटा इक्वल है। स्मॉल रहेगा इसका मतलब क्या हुआ, data A is smaller than B and greater जो ये रहेगा वो क्या रहेगा, A is greater than B. तो चलिए अब VHDL code की तरफ चलते हैं। तो हम Xilinx 14.7 यूज़ कर रहे हैं और ये जो Xilinx है मैं यूज़ कर रहा हूँ विंडोज 7 32 बिट पे, जिसकी सिस्टम रैम है टू जी बी की, राइट। और मैं जो डिवाइस यूज़ करने वाला हूँ FPGA का तो वो है Spartan three X C three S four hundred, right. अब मैं इस, इस पे फाइल में जाके न्यू प्रोजेक्ट बोलूँगा और न्यू प्रोजेक्ट पे क्या काम करेंगे, यहाँ पर हम लिखेंगे फोर बिट कंपेरेटर, ठीक है। तो फोर बिट कंपेरेटर नाम दे दिया मैंने, इसे नेक्स्ट करेंगे हम। यहाँ पर मैंने डिवाइस फैमिली वगैरह सेलेक्ट कर लिया है, स्पार्टन थ्री, उसके बाद X C three S four hundred और VHDL code लिख रहा हूँ। नेक्स्ट यहाँ फिनिश करेंगे और यहाँ पर आएंगे हमारे सामने VHDL का ये प्रोजेक्ट। तो यहाँ आ गया हमारे पास ये प्रोजेक्ट। अब इस प्रोजेक्ट पे राइट क्लिक कीजिए आप और बोलिए न्यू सोर्स। न्यू सोर्स होने के बाद यहाँ पर VHDL मॉड्यूल और यहाँ हम क्या बना रहे हैं, four bit binary comparator, right. तो यहाँ पर मैं लिख रहा हूँ कंपेरेटर, ओके। इसे मैं नेक्स्ट करता हूँ। अब यहाँ पर मुझे फोर बिट के दो इनपुट लगेंगे, तो मैं यहाँ इनपुट ए, इनपुट बी और आउटपुट जो रहेगा वो क्या रहेगा, एक रहेगा इक्वल, तो उसको मैं ई क्यू से नाम देता हूँ, दूसरा रहेगा स्मॉल यानी एस एल और तीसरा रहेगा ग्रेटर यानी जी आर, ठीक है। तो ये तीन क्या रहेंगे, आउटपुट रहेंगे। और आपके ए और बी क्या है, बस है, इसलिए यहाँ पर बस पे टिक करेंगे और यहाँ पर कितने बिट का है, फोर बिट का, इसलिए थ्री डाउन टू जीरो रहेगा, राइट। तो ये हो गए इनपुट दो बस, दो आउट, तीन आउटपुट। इसको नेक्स्ट करेंगे, यहाँ पर समरी आ गई, एक बार वेरीफाई कर लीजिए और इसे फिनिश कर लीजिए। तो यहाँ आपके पास VHDL का कोड आ गया, राइट। ये VHDL का एडिटर है, यहाँ पर जो ग्रीन कलर में दिखते हैं वो कमेंट लाइन होती है, उनको आप डिलीट भी कर सकते हो या फिर उसको आप पढ़ भी सकते हो, राइट, रख भी सकते हो। यहाँ हमारे पास दो लाइब्रेरी फाइल्स हैं, लाइब्रेरी आई ट्रिपल ई की यूज़ कर रहे हैं हम I triple E dot standard logic one one six four और अब entity four bit dot four bit comparator नाम से मैंने एंटिटी बनाया है और यहाँ पर देखिए A B equal S L और ग्रेटर ऐसे पोर्ट्स हैं। तो ये है आपका स्टैंडर्ड लॉजिक वाले और ए और बी क्या है आपका vector, standard logic vector four bit bus. यहाँ पर एंटिटी एंड होने के बाद आर्किटेक्चर में आ गए और यहाँ हमें हमें क्या लिखना है, एस एल ई क्यू और जी आर. तो S L equal to one कब होना चाहिए, यहाँ पर हम लिखेंगे one when व्हेन यहाँ क्या दे देंगे हम, A is greater than B, S L N small है ना, तो A is less than B, right, else zero, यानी कि आपका एस एल की वैल्यू एक तो वन रहेगी कब, जब ए की वैल्यू बी से छोटी है, अदरवाइज ज़ीरो रहेगी। और वही चीज़ ये कब वन रहेगा, इक्वेट कब वन रहेगा, when A is equal to B, when A is equal to B else zero, right. And G R कब वन रहेगा, when A is greater than B, right, else zero and behaviour. So इस टाइप से यदि मैंने इसको लॉजिक दिया तो यहाँ पर क्या हो जाएगा हमारा, जब ए और बी का कंपैरिजन होगा तो एस एल, ई क्यू और जी are in signal पे लॉजिक वन कब जाएंगे, जब ये कंडीशन ट्रू होंगी, और अदरवाइज ये क्या रहेंगे, ज़ीरो। ओके, तो चलो इसको चेक करते हैं। तो ये सिंथेसिस हो गया प्रॉपरली। इसको टेस्ट करना चाहते हो टेस्ट बेंच पे, तो किस तरह से करेंगे टेस्ट बेंच पे, तो आपके प्रोजेक्ट पे यहाँ राइट क्लिक कीजिए, न्यू सोर्स में जाइए, टेस्ट बेंच पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर लिखिए Four Bit Comparator. अब ये जो Four Bit Comparator है तो इसको मैंने टीबी से अगर सेव करके रखा तो मुझे ज़्यादा समझ में आएगा कि ये टेस्ट बेंच का है, अदरवाइज कोई ज़रूरी नहीं है, आप इसे सेम भी नाम दे सकते हो। जस्ट इसे किसे एसोसिएट करना है वो कम केयरफुली करना है। ओके, इसे नेक्स्ट करके फिनिश कर दिया। अब मेरे पास यहाँ पर क्या देना है, इनपुट ए और बी पे जो लॉजिक देना है वो मुझे चेंज करना है, राइट। तो क्या करेंगे हम, यहाँ पर देखिए दो स्टैंडर्ड फाइल हो गई और ये दो एंटिटीज डिक्लेरेशन के लिए, तो यहाँ पर हमें डिक्लेयर करने की ज़रूरत नहीं है। आर्किटेक्चर में गए तो यहाँ पर कंपोनेंट डिक्लेयर हो गया जिसमें ए और B standard logic vector four bit के हैं और ई क्यू, एस एल और जी आर ये दोनों स्टैंडर्ड लॉजिक के आउटपुट हैं तीनों। उसके बाद सिग्नल डिफाइन किया, सिग्नल को मैपिंग किया, ठीक है। और यहाँ पर ये जो क्लॉक है इसे डिलीट कर देना है क्योंकि हमें क्लॉक की ज़रूरत नहीं है। आगे जाने के बाद एक क्लॉक मिलता है तो इतना पूरा पोर्शन डिलीट कर देने का आपको। और अब यहाँ पर स्टिमुलस प्रोसेस में हमें क्या करना है, यहाँ से यहाँ तक का डिलीट कर दीजिए और यहाँ हमें सिग्नल देना है। तो टेस्ट बेंच में हमें सिग्नल किस तरह से देना है, तो for example A is equal to zero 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 one दे देता हूँ, है ना, यहाँ ये दिया। और बी को क्या दे देते हैं हम, ज़ीरो ज़ीरो वन सेम दे देते हैं। उसके बाद बोलेंगे wait for fifty milli second. Okay, तो यहाँ पर देखो सेम अगर डेटा दिया है आपने ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो वन, तो आपका इक्वल वाला जो एलईडी रहेगा वो ऑन होना चाहिए, उसके बाद बाकी सब ऑफ रहने चाहिए। यदि अगर मैंने ए को बड़ा कर दिया, जैसे कि यहाँ पर दे दिया ज़ीरो वन ज़ीरो वन और बी को दिया ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो, right, तो अभी ए बड़ा है बी छोटा है, तो इस केस में जो एस एल वाला है, सॉरी जी आर वाला है हमारा ये वाला सिग्नल, वो क्या होना चाहिए, ऑन होना चाहिए, बाकी सब ऑफ रहना चाहिए। और सेम थिंग यदि मैंने अब बी को बड़ा दे दिया, जैसे कि वन ज़ीरो वन वन, ये क्या हुआ, बी बड़ा है ए छोटा है, तो एस एल वाला एलईडी ऑन होना चाहिए, एस एल वाला पिन जो है लॉजिक वन पे रहना चाहिए। ओके, तो ये तीन कंडीशन है, मैं चेक करना चाहता हूँ, तो देखते हैं चेक होता है क्या। तो अभी हम कहाँ जाएंगे, प्रोजेक्ट व्यू में सिमुलेशन में जाएंगे, टेस्ट बेंच पे क्लिक करेंगे, इस सिम सिमुलेटर पे जो प्लस साइन है उसको क्लिक करके बिहेवियरल चेक सिंटेक्स बोलेंगे और उसके बाद सिमुलेट बिहेवियरल बोलेंगे। तो यहाँ पर एरर आया है, एरर क्या बोलता है, entity port S L does not match with type of standard logic. Okay, so test bench का जो एरर आ रहा था वो क्या था, तो ये फोर बिट में मैंने क्या काम कर दिया था, इक्वल एस एल और जी आर, इसमें मैंने स्टैंडर्ड लॉजिक की जगह क्या यूज़ किया था, बिट यूज़ किया था, और टेस्ट बेंच की प्रोग्रामिंग में मैं यहाँ पर स्टैंडर्ड लॉजिक यूज़ कर रहा था, इसलिए मैपिंग में प्रॉब्लम आ रहा था। अब जरा देखते हैं इसको रन करके। ओके, और सिमुलेट बिहेवियरल को किए, यहाँ पर ये आ गया, इसे रन कर दीजिए। रन करने के बाद इसे फुल स्क्रीन में देखिए, तो फुल स्क्रीन में देखने के बाद ये टेस्ट पॉइंट है, इसको यहाँ पर लेके आए, तो देखिए ए में क्या है ज़ीरो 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 वन, बी में क्या है ज़ीरो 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 वन, यानी इक्वल है, तो इक्वल वाली एलईडी पे लॉजिक वन आएगा और एस एल और जी आर पे दोनों पे ज़ीरो ज़ीरो आया, राइट। यहाँ पर वैसे ही टाइमिंग डायग्राम दिख रहा है। यहाँ लाने के बाद देखो डेटा क्या है, ज़ीरो वन ज़ीरो वन और ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो, तो कौन बड़ा है, ए बड़ा है, इसलिए ग्रेटर वाली एलईडी पे लॉजिक वन है, स्मॉल और इक्वल पे लॉजिक ज़ीरो है। और यहाँ पर क्या है, zero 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 one, one zero zero one, right. तो यहाँ बी बड़ा है, ए छोटा है, इसलिए स्मॉल, ए स्मॉल है, इसलिए यहाँ पर स्मॉल एलईडी ऑन है, बाकी सब लो है, राइट। तो इस तरह से हम टेस्ट बेंच को चेक कर सकते हैं। अब चेक करते हैं हम कि हमारा जो प्रोग्राम है FPGA पे किस तरह से रन करेंगे, राइट। तो ये प्रोग्राम था, है ना, इम्प्लीमेंट पे क्लिक करें, ये फोर बिट पे क्लिक करें, अब यहाँ पर इसे सिंथेसिस करके रखें हमने। ओके, सिंथेसिस हो चुका है। सो फ्लोर एरिया पे जाइए, फ्लोर प्लान एरिया पे, यहाँ पर हम पोर्ट्स असाइन कर देंगे। सो अब यहाँ पर इनपुट आउटपुट पोर्ट्स कहाँ सेट करेंगे, यहाँ पर, यहाँ साइट में, यहाँ क्या डालना है हमें, पोर्ट 76 रहेगा MSB, port 77 next LSB, उसके बाद port 78, then port 80, right. उसके बाद बी पे जाएंगे, यहाँ पर बनाएंगे हम port 90 M S, M S भी रहेगा, port 93, then port 94, then port 95। Okay, so ये हो गया आपके दो बस, इसके पिन असाइन। अब यहाँ पर एल ई डीज़ के पिन असाइन करेंगे, इक्वल है तो पोर्ट 16 वाली एल ई डी मतलब एल ई डी 1 ऑन होगी। उसके बाद ग्रेटर है तो पोर्ट 18 वाली एल ई डी यानी ग्रेटर के लिए, और स्मॉलर है तो पोर्ट 19 वाली एल ई डी, 16, 17, 18, 19। इस तरह से पिन असाइन करके इस फाइल को आपको सेव कर देना है। जैसे सेव कर दिए, इसको मिनिमाइज या फिर क्लोज भी कर दिए तो चलेगा। उसके बाद हमें कहाँ जाना है, implement the design. Implement design होने के बाद generate program file, generate program file आ गया। ये हमारी बिट फाइल जनरेट कर दी है। और उसके बाद कॉन्फ़िगर टारगेट डिवाइस, इस पर क्लिक करेंगे तो हमारा इम्पैक्ट ऑन होता है। इम्पैक्ट एक ऐसा सॉफ्टवेयर है जो FPGA के लिए बर्नर सॉफ्टवेयर है। बर्नर सॉफ्टवेयर में हम क्या काम करेंगे, न्यू फाइल बनाएंगे। न्यू फाइल में यस बोलेंगे इसे, ओके। और यहाँ पर देखिए वार्निंग आ रहा है, can not find the cable, check cable setup. Okay, तो इस तरह से अगर एरर आ रहा होगा तो इसे पहले बंद कर दीजिए, ये बंद कर देते हैं, यानी एक बार रीस्टार्ट कर देते हैं। ओके, क्योंकि ऑलरेडी अभी तक हमारा चल रहा था। अब मैं हमारा यूएसबी पोर्ट निकाल रहा हूँ, मेरे FPGA बोर्ड को बंद कर रहा हूँ, FPGA बोर्ड को ऑन किया और अब पोर्ट कनेक्ट किया। अब एक बार कंप्यूटर मैनेजर में जाके, डिवाइस मैनेजर में जाके यहाँ पर हम पोर्ट्स चेक कर लेते हैं कि यहाँ आया क्या। तो ये प्रोग्रामिंग केबल Xilinx यूएसबी आ चुका है। ओके, तो वापस से हम आईएससी ओपन करेंगे अब। ओके, सो हमारा वही प्रोग्राम, प्रोग्राम है Four Bit Comparator का, और इस Four Bit Comparator पे एक बार सिंथेसिस कर लेते हैं। हमारा प्रोग्राम कहाँ है, तो इसे डबल क्लिक कर दीजिए, यहाँ पर प्रोग्राम आ गया, जनरेट हो चुकी है। अभी कॉन्फ़िगर टारगेट डिवाइस ओके बोलेंगे। अब वापस इम्पैक्ट जब ओपन होगा तो हमारा या यहाँ पर न्यू प्रोजेक्ट बोलेंगे, यस बोलेंगे इसे, ओके ओके। सो इसे हम फिलहाल के लिए तो नो बोल देता हूँ मैं, इसको कैंसिल कर देता हूँ। ओके, तो हमें यहाँ पर क्या करना है, इस प्रो जो आईसी है जिसका नाम है X C three S four hundred, ये FPGA की आईसी है, इस पर राइट क्लिक करके हम फाइल असाइन करेंगे। तो असाइन न्यू कॉन्फ़िगरेशन फाइल, तो इसे कॉन्फ़िगरेशन फाइल कौन सी देना हमें, Four Bit Comparator की, राइट। सो हमने जो बनाया वो Four Bit Comparator ये वाला है। यहाँ पर आने के बाद एक बिट फाइल है, डॉट बिट फाइल चेक कीजिए, इसको ओपन कीजिए, इस पर राइट क्लिक करके प्रोग्राम बोलिए, प्रोग्राम बोलने के बाद इसको ओके बोलिए।
हो गया रन, ठीक है। तो इस तरह से हमारा प्रोग्राम हमारे FPGA की किट पे लोड हो चुका है। अब हम टेस्ट करेंगे हमारे FPGA की बोर्ड को।
तो Four Bit Comparator में डेटा किस तरह से देने वाले हैं, तो ये जो डी I P switch है तो यहाँ पर डेटा ए देंगे और यहाँ पर डेटा बी देंगे, राइट। तो डेटा बी का एम एस बी कौन सा रहेगा, ये एम एस बी है और ये एल एस बी है, और इधर डेटा ए का ये एम एस बी है और ये एल एस बी है। अब एल ई डीज़ को किस तरह से दिया हमने, ये जो दिया है ये इक्वल है, यहाँ पर जो रहेगा वो ग्रेटर रहेगा और यहाँ पर रहेगा स्मॉलर, यानी कि ए का डेटा अगर बड़ा है बी से तो D two L E D on होगी, यदि ए का डेटा छोटा हुआ बी से, बी का डेटा से, तो L E D D three on होगी, राइट। तो अभी देखिए दोनों ज़ीरो ज़ीरो पे हैं, तो सब ज़ीरो ज़ीरो पे हैं, यहाँ पर भी ये चारों पिन ज़ीरो पे है, ये भी ज़ीरो पे है, तो इक्वल है, इसलिए D one L E D on है। अब मैं क्या काम करता हूँ, सबसे पहले ए को बड़ा कर देता हूँ, मतलब मान के चलते one, zero zero one zero दे देता हूँ, राइट, ज़ीरो ज़ीरो वन ज़ीरो, और यहाँ पर क्या है ज़ीरो ज़ीरो है। तो अभी क्या हो गया, D two L E D on है, यानी कि ग्रेटर है ए, ओके। अब मैं क्या कर देता हूँ, इसका फॉर एग्जांपल वन ज़ीरो है ना, तो इसे मैं ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो दे देता हूँ, तो ये क्या हो गया, अभी बी बड़ा हो गया, ये छोटा हो गया, तो अभी एल ई डी कौन सी हो गई, D three L E D on हो गई, राइट। तो इस तरह से आप कोई भी डेटा चेंज कर दो। फॉर एग्जांपल यदि मैंने यहाँ पर वन ज़ीरो वन ज़ीरो कर दिया और यहाँ डेटा क्या है ज़ीरो वन ज़ीरो ज़ीरो, मतलब ये है आपका फोर और ये है आपका वन ज़ीरो वन ज़ीरो टेन, तो अब ये ए बड़ा हो गया, इसलिए अभी D two L E D on है, राइट। तो इस तरह से हमारा F P G A kit four bit का कंपेरेटर बन गया है।